केंद्रीय राज्य मंत्री अनुप्रिया पटेल ने kushinagar में Bhagwaan Buddha के महापरिनिर्वाण स्थल पहुंचकर Bhagwaan Buddha का दर्शन किया। इस दौरान केंद्रीय मंत्री ने Bhagwaan Buddha की प्रतिमा पर चीवर दान किया। बाद में केंद्रीय राज्य मंत्री ने विजय संकल्प रैली को संबोधित करते हुए कहा कि मोदी सरकार में पिछड़ा आयोग को संवैधानिक दर्जा मिला है। अनुप्रिया पटेल ने कहा कि अपना दल शिक्षक भर्ती के लिए संघर्ष कर रहे छात्रों के साथ है। छात्रों की मांग को लेकर हमारी बात सरकार से चल रही है।
कि तथागत गौतम बुद्ध की इस परिनिर्वाण स्थली का स्पर्श मात्र ही मेरे जीवन को धन्य कर गया है। आज ऐसा मुझे एहसास हो रहा है और इस पवित्र स्थल पे उनकी इस मूर्ति के दर्शन करके उनके बताए शांति और मानवता के मार्ग पर अग्रसर होने की प्रेरणा भी मिलती है। अपना दल के संस्थापक यशाकाई डॉक्टर सोनेलाल पटेल जी भी महात्मा बुद्ध की शरण में गए थे और हम सभी उनके बताए मार्ग पर आगे बढ़ते हुए प्रदेश और देश की सेवा में अपना जीवन समर्पित करने में लगे हुए हैं। दो सौ विधानसभा पर हमारे प्रभारियों की घोषणा कर दी गई है, जिनकी देखरेख में संगठन की सारी गतिविधियां संचालित हो रही हैं और हम भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन में मिलकर दो हज़ार बाईस का विधानसभा चुनाव लड़ने जा रहे हैं और हमें पूरी तरीके से विश्वास भी है कि एक बार फिर प्रदेश के अंदर एन डी ए की सरकार बनेगी।